नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको चारपाई में वाही कैसे बनाते हैं उसके बारे में बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक कर दे। तो हम इसको किस प्रकार से बनाते हैं इसका पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में मिलेगा, आप ये वीडियो पूरा देखें। ये स्टील की चारपाई है, इसमें मैं आपको वाही गूंथने के बारे में बताऊंगा कि शुरू से वाही किस प्रकार गूंथी जाती है। तो आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखें। आप इसकी जगह लकड़े की चारपाई भी ले सकते हो, लोहे की चारपाई भी ले सकते हो और ये स्टील की चारपाई इस प्रकार की होती है, आप ये भी ले सकते हो। तो दोस्तों, इसमें वाही की शुरुआत किस प्रकार की जाती है मैं अभी उसके बारे में बताऊंगा। आपको इस प्रकार की रस्सी लेनी है। ये देखिए, ये हीर होती है, बहुत ही मुलायम होती है। ये इस प्रकार की रस्सी आती है, आप देख लीजिए। ये मार्केट में आपको 100 रुपये के आसपास मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये रस्सी लेने के बाद में हमें अंगुली से लेके कंधे तक 6 हाथ इसको ऐसे नाप कर रस्सी को इस साइड छोड़ देना है फ्री में। ये देखिए, मैंने अंगुली से लेके कंधे तक नापा है और 6 बार नाप कर इसको छोड़ दिया है इतना। और उसके बाद में जो ये गट्ठा बचा है इसको इसके ऊपर से घुमाना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। वो किस प्रकार से करना है मैं आपको बताता हूँ। इस साइड से ये जो रस्सी आ रही है वो इसके नीचे से लेनी है। ये इस प्रकार से इसके नीचे से लेके वापस इसके ऊपर से घुमानी, इस प्रकार से नीचे से लाके ऊपर से लेके फिर इस साइड में ये फिर यहाँ से ऊपर से इस साइड से नीचे से इस प्रकार से ये लेनी है। आप देखिए, ये जो रस्सी आई है मेरी यहाँ ऊपर से आई है, तो इसके नीचे से लिए और यहाँ से वापस ऊपर से होके इस साइड हमने ये नीचे ले ली और बाद में ये नीचे लेके इस साइड से ऊपर से होके वापस इस साइड में नीचे लेनी है। आप देख लीजिए, इस प्रकार से हमें 10 बार लेनी है। हमने ये देखो 10 रस्सी चला ली इसमें। अब इस वाही को किस प्रकार गूंथा जाता है उसके बारे में बताऊंगा। ये 10 देखो इसके एक दूसरे के विपरीत दिशा में बनाई है। ये जो ऊपर से आ रही है ना, ये यहाँ से आके नीचे साइड हो जाती है और ये ऊपर से आ जाती है। तो आप उसको यहाँ से वाही को गूंथ कर घुमा सकते हो, वापस खींच के इसके ऊपर चढ़ा सकते हो। तो आप इस प्रकार से ये बना सकते हो। आगे कैसे बनाते हैं मैं इस वीडियो में बताता हूँ आपको। तो आप देखिए, ये एक साइड 9 रस्सी होती है और इस साइड 10 रस्सी होती है, तो उससे कोई फर्क नहीं है, आप इसे बना सकते हो। तो हमें इस साइड में लेनी है 4 रस्सी, ये 4 ली और इस साइड में 5 रस्सी छोड़ देनी है। और ये 4 रस्सी और 5 रस्सी लेके आगे किस प्रकार से बनाते हैं मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। दोस्तों देखिए हमें इसको किस प्रकार से बनाना है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो इस साइड में हमने 4 ले ली और इस साइड में 5 ले ली। तो अब इसको एक साथ करके इसके अंदर से निकालना है और ऐसे खींच लेना है। फिर ये थोड़ा सा टाइट करके आप ऐसे कर सकते हो। और फिर ये जो 5 रस्सी है इसके बीच में से इस प्रकार निकालना है। ये देखिए मैंने निकाला है। तो ये देखिए ये गुंडी स्टार्ट हो चुकी है। तो आप इस प्रकार से वहीं गूंथ सकते हो। फिर ये देखिए यहाँ से पकड़ के इस साइड लेके इसके बीच में से निकाल कर वापस ऐसे खींच लेना है। ये देखिए तो ये पास में चिपका दिया, तो ये इस प्रकार से हो गया। अब पहले इस साइड ले लिया, अब वापस इस साइड लेना है 5 वालों की तरफ से। तो ये लिया, इसके अंदर से निकाला और ये देखो वापस खींच लिया। तो ये देखिए गुंडी बन रही है, ये देख लीजिए आप, गुंडी बन रही है। अब फिर ये इसके अंदर से लिया और इस साइड में चिपका दिया। ये देखिए एक बार इस साइड लेना है, दूसरी बार इस साइड लेना है। तो इस प्रकार से आप बार बार लेके इसे बना सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से ये वहीं आप आसानी से गूंथ सकते हो। ये देखिए तो ये भी दिखने में भी अच्छी दिखाई देगी और आप आसानी से इसे बना सकते हो। तो इस प्रकार से आप उस साइड की भी बना सकते हो। तो ये देखिए इस प्रकार से ये आगे बनती जाएगी, जिसको इसके बराबर बनानी है। जितनी साइज इसकी होती है ऐसे नाप लेना। ये इतनी साइज का है और इस साइज का इतना भी इसको बनाना है, तो आप ऐसे बना सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों हमने ये गूंथ कर इतनी बना दी है जो इसके ऊपर आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये गूंथनी है। अब इस साइड हमको दोनों तरफ 5 5 लेनी है। ये देखिए 5 इस साइड है और 5 इस साइड है। और फिर इसको जो हमने पहले बनाई थी उसी प्रकार से आगे बनानी है। तो वो किस प्रकार से बनाते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब देखिए ये मैं इसको बना रहा हूँ, तो आप देख लीजिए किस प्रकार बनाना है। पहले हमें इस साइड से ये ले लेनी है और इसके ऊपर ये इस प्रकार से गांठ लगा लेनी है। फिर ये इसके नीचे से ये लेनी है और इसको भी यहाँ पे ये गांठ लगा लेनी है। तो ये देखिए स्टार्ट हो गई है। अब आगे उसी प्रकार से एक बार इस साइड से लेनी है, ये देखिए, और दोबारा इस साइड से लेनी है। तो इस प्रकार से ये आप अच्छी माई गूंथ सकते हो। तो ये देखिए मैं भी इसको इसी प्रकार से बना रहा हूँ।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इस चारपाई का अगला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। ये देखिए, ऐसे ये मैं बना रहा हूँ। ये इस प्रकार से आप भी इसे बड़ी आसानी से माही को गूंथ सकते हो। तो दोनों तरफ हमें इसी प्रकार से माही गूंथनी है ताकि आप इस चारपाई को अच्छा बना सकते हो। तो दोस्तों देखिए, हमें ये दो वाही गूंथनी है, इसमें 10 रस्सी रखनी है, इसमें 8 रस्सी रखनी है। तो मैंने देखिए दो वाही गूंथ ली है, दोनों एक जैसी है। और उसके बाद में ये इस प्रकार से पास पास में सेट कर लेनी है और इसके और इसके बीच में ये ऐसे नाप कर 2 बार की जगह छोड़ देनी है। ये इतनी जगह इसके बीच में होनी चाहिए ये। और फिर आप ये इस प्रकार से ये दो गूंथ कर दोनों पास पास में चिपका कर रख सकते हो। तो मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।